स्री शिवाय नमस्तु उप्याम चलो चले कुपरिश्वरदाम तो दोस्तों मैंने पहली वीडियो में जैसा कि आपको बताया था कि ट्रेंड से आप कैसे पहुँच सकते हैं और अब बताने जा रहा हूँ कि दियर रुखी बस्ते से आप कुपरिश्वरदाम कैसे पहुँचे चलो चले कुपरिश्वरदाम के सध्याय में मैं आपको पूरा सीहूर का बस्ते स्टेंड गुआँगा जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि कहां हम किस तरह से किस बस से और किस तरह किस रास्ते से कुपरिश्वरदाम पहुँच सकते हैं क्या हम बस से जाएं तो हमें सस्ता पड़ेगा क्या हम आटो से जाएं तो हमें सस्ता पड़ेगा या हम यहाँ से टेक्सी लें जिसके माध्यम से हम वहाँ पहुँचें तो हमें उसके माध्यम से सस्ता पड़ेगा तो कौन सा रास्ता हमारे लिए सही होगा कौन सा वहान हमारे लिए सही होगा यह सब मैं आज आज आपको बताओं तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि मैं आपको हर एक जानकारी देता जा रहा हूँ वैसा ही हम यहां बस स्टेन्ट से निकल चुके हैं और बस स्टेन्ट से दीरे दी रहे मैं आपको सभी जास्तों की जानकारी देते हुए वो सभी रास्तों के बारे में विस्तार पूर्वग बताता जाओंगा एवं कौन सा रास्ता कहां जाता है और क्या पड़ता है हमें रस्ते में क्या-क्या महत्पूर्ण चीजे हैं क्या-क्या होता है वो सब बताओं दोस्तों पसिश्टेन से निकलने के बाद हम धीरे-धीरे आगे बढ़ते जा रहे हैं और देखते हैं कि हमारे आगे महुंन हिस्पिटल है जो जिलन है ढर यहां फहर जिले का मुख्य हॉस्पिटिल επसस्थे यह हम धीरे-धीरे बढ़ते जाएंगे हम देख रहे हैं कि हमारे आगे नदी चोरहा है नदी चोरहा से हमें साधन मिल सकते हैं हम यहां से भी कुप्रिश्वर धाम पहुंच सकते कि अछी में रहां पार कान गारे आस्टोर bénजिर सकते हैं हमारे आस्ट old यूष्र 295日 करते हैं हमाररी यहां से एक हमारे आस्टी चैंड़ा प्रिये च्र कि शेरे इखाई एक में कम हमारे फ़िए ऐसा मेंस आस्ट़ दोस्तों बस टेंज से हमने हमारी जर्नी श्टार्ट कि थी बस टेंज दीरे दीरे आगे बढ़ते हुए उन्हां इंदोर नाका पहुंच चुके और इंदोर नाका से हम दीरे दीरे आगे बढ़ेंगे हम थोरी दूर पर मंतरी पेट्रूलबं पहुंच आएंगे अगर हम अपनी रास्ते के लिए हमें थोड़ा इंतजार करना पढ़ेगा मंतरी पेट्रूलबं से छूपाल सागर थूढ़ा 2-4 किलोमेटर आगे पढ़ेगा और चोपाल सागर पहुंचने के बाद हम धीरे-धीरे मेन हाइवे पहुंच जाएंगे जहां से हमें कोब्रेश्वर वर्दाहम के लिए सीधा रास्ता मिल जाए और दोस्तों फाइनली हम चोपाल सागर की और पहुंच चुके हैं और यहां से हम इंदौर भौपाल हाइवे के पास पहुंचेंगे और इंदौर भौपाल हाइवे से कोब्रेश्वर धाम हमारे बस कुछी च्छनों की दूरी पर होगा झाल